सिद्गुर्ख कभीर कहते हैं मनमस्त हुआ फिर क्यों बोले हीरा पायो गांट गठी आयो बार-बार वाकू क्यों खोले हलकी इत्थी तब चड़ी तराजू पूर भया तब क्यों तोले हंसा पायो मान सरोवर ताल तलईया क्यों डोले तेरा साहिव है घड़ भीतर बाहर नैना क्यों खोले कहत कवीर सुनो भाई साधो साहिव मिल गे तिलो ले मनमस्त हुआ फिर क्यों बोले हीरा पायो गांठ घठी आयो बार बार वाको क्यों खोले हलकी इत्थी तब चड़ी तराजू पूर भया तब क्यों तोले सुरत कलारी भई मतवारी मदवाप पी गई बिन तोले हंसा पायो मान सरोवर ताल तलय या क्यों डोले तेरा साहिव है घड़ भीतर बाहर नैना क्यों खोले कहत कवेल सुनो वाई सादो साहे मिलगे तिलो ओले मन मस्त हुआ फिर क्यों बोले जब मन आत्मलीन हो गया तब क्यों बोले यहां बोलने करते विवात करना कला करना बोलने के एक दम मनाई नहीं है जबान में दो इंद्रियां एक ज्ञान इंद्री है और एक करम इंद्री यह एक ऐसी इंद्री है और बाकी सब अलग अलग है इसमें रसन है और वाक है रसन इंद्री ज्ञान इंद्री है वाक इंद्री करम इंद्री है रसों का ज्ञान जिवा से होता है इसलिए रसन इंद्री है ज्ञान इंद्री रस का ज्ञान करने वाले है लेकिन वाक इंद्री भी इसमें है बोला जाता है जीव न हो तो लोग बोल नहीं सकते हैं जिबा को वस कर लेने पर बहुत कुछ अपने वस में हो जाता है स्वादा सक्ती जीत लेना और वाणी में सैयम कर लेना यह बहुत बड़ी बात है जीव की लंपटता मनुस के पेट को स्वास्त को खराब करते है जीव का लंपटा आदमी काम जयी नहीं हो सकता काम जयी होने के लिए काम पर विजय करने के लिए जीव की रसन इंद्री पर विजय करना बहुत चरोरी है स्वादा सक्त का त्याग महात्मा गांधी ने अपने ग्यारा वर्तों में अस्वाद एक वर्त माना अहिंसा सत्यस्ते ब्रह्मचर्य संग्र शरीर स्रम अस्वाद स्रवत्र भैवर्जन स्रव धरम समानत्त सुदैसियस पर सुभावना बिने वर्त निष्ठा से एक आदस सेव्व्य हैं अहिंसा किसी को तकलीफ न देना विरोधी को भी तकलीफ न देना वो अंग्रेज गवर्मिन्ट के विर्द थे वो कहते थे अंग्रेज यहां से चला जाएं भारत हमारा छोड़ दे लेकिन वो अंग्रेजों के हिंसा नहीं करना चाहते थे कोई कष्ट नहीं देना चाहते थे, इसलिए अंग्रेज लोग भी उन पर विश्वास करते थे, और इंग्लेंड का एक अंग्रेज ही आकर के, महात्मा गांधी फिल्म बनाया, अइंसा एक ऐसा सद्गुण है, जो सुपक्ष परपक्ष सब को आस्थावान बना देता है, अइंसा पर उन्होंने खुप सोचा और खुप काम किया, और सत्थ का पक्षदर होना, अइंसासत्य अस्तय चोरी न करना, अइंसासत्य अस्तय ब्रहमचर्ज ब्रहमचर्ज का पालण करना। उन्होंने př archives थिर समय थी प्रहमचर्ज ब्रहमचर्ज भूर्ते ले लिया, और उसके बाद फिर अनिको भी काने लगे, कि देश को आजात करना है, सेवा करना है, तो विभाह नहीं किई ओ तो न करो, और कर लिए हो तो पत्पत्नी भाई भेहन कितरा रहा, असंग्रह, का आपने शरीर के लिए अधिक धन न जोड़ना, समाझ के लिए हो देश के लिए हो, घर-परिवार के लिए हो जोड न पढ़ नजोडना, सरीर स्रम, सरीर से महंती होना, अइंसा सब्तस्ते, ब्रहमचर्ज, संग्र, सरीर स्रम, अस्वाद, स्वाद की चेष्टा न रखना, वे नीम की पत्ती की चटनी खाते थे कुछ दिन, बोजन में सब एक साथ बैठते थे, तो उनके पास एक कटूरी में चटनी आ जाए, तो पास में एक सजजन बैठे रहे हैं, वो ललचाय रोज, कि इनी के लिए चटनी आती हैं, लोग नहीं मिलती है, तो एक दिन उनोंने कहा, बापो, मुझे भी थोड़ा दे दे, तो उनों गए बाहर कुल्लाव लगे तो इस सवासने लगे, अध्भुत्य गांदी जी, सरीर श्रम अस्वाद, सर्वत्र भैवरजन, सब तरप निर्वेरान, जो अहिंसवरत का पारण करता हो, निर्वेराता है, उन पर दक्षणी भारत में बं फेका गया, तो पुलिस का पारा होन गांदी जीने का कोई पारा की जरूरत नहीं, छोड़ दो सुतंत्र, वे समझते थे शरीर श्रम अस्वान है, इसके लिए पारा, और फिर हुआ, एक बिक्ति आया, जो अपने को बहुत बड़ा महान समझता था, उसने उनको मारा, लेकिन उनको मारा है, मारने वाला मर गया मारने वाला समूह मर गया, वे हमर है, पच्पन करोण रूपया पाकिस्तान को देना था, क्योंकि हमें जंगलात की संपत्य बहुत मिली थी, पच्पन करोण रूपया कुछ नहीं था, उसी पर लोग और चिड़ गये, और ये काम किये, मात्मा गांदी का रहे थे, कि नहीं दोगे, बदनाम होगे, अंत में अंतर राष्टी बात चाहेगी, और देना पड़ेगा, इसलिए दे दो, तो सत्त के पक्षितर थे, सर्वत्र भैवर्जन, सर्वधर्वन समानुत्या, सभी संपर्दायों में समान बुद्धी रखना, सुदेसी, अपने देश के लिए निष्टा होना, सुदेसी वस्तों का उप्योग करना, असपर्श भावना, छुवचूत की भावना न रखना, मानुमाल्त समाना, विने वर्थ निष्ठा से एक आदस सेव्व्य हैं, विने वर्थ और निष्ठा से एक ग्यारहो वर्थ सेवन करने योग के हैं। तो इसमें अस्वाद, पर मुझे याद आया, काम की चीज थी, सब को गिना दिया, बहुत लोग तो जानते भी होगे। जिवा के स्वाद को जीतो और वाणी को जीतो, कटुक बचन मत बोल रहे, घट घट में वह हिसाईं बसत है, कटुक बचन मत बोल रहे, कट बचन बोलते हो तो हिंसा करते हो। मनमस्त हुआ तब क्यों बोले? जब मनमस्त हो गया, आत्म तुष्ट हो गया तो विबात क्यों करे? विजानन विद्वान भोते नातिवादी ये सुर्थ बचन है, विजानन विद्वान जो अच्छी तरह से जान लिया सक्त्य को भोते नातिवादी, वो आतिवादी नहीं होता है बढ़बढ कर बात नहीं करता है मनमस्त हुआ फिर क्यों बोले हीरा पायो गांट गटिया आओ बार बार वाकू क्यों खोले हीरा मिल गया गांट में बांध लिया उसको खोल करके दिखाने और प्रदर्सन करने की क्या वश्यक्ता बोध और रहनी ये दो हीरा है शरूप बोध और अंतर मुक्ता शरूप बोध अपने रूप का बोध अपने पदार्थ का बोध शरूप में दो पद है 101 रूप स्वाराम खुद रूप नाम पदार्थ खुद का पदार्थ खुद का पदार्थ क्या है आत्मा और कुछ खुद का पदार्थ नहीं सब पदार्थ माटी पानी आग हवा के कणों का जोड जो बन बिगड रहा है जिसमें हमारा मोह है, वो माटी पानी आग हवा के कणों का जोड है, वो सब अनात्म है, अनित्य है, मेरा पदार्थ तो स्वेम सत्ता है, शुद्द चेतन, मैं हूँ, ए आत्म बोध हीरा है, आत्म हीरा है, हीरा तो पत्थर है, हीरम क्या रखा है? अब पत्थर ही नहीं है, कोईला है, अन्दता बस वही है, मिट्टी पानी आग हवा के कणों का जोड है, लेकिन दुनिया में उसका महत्त है, चिकना है, ठोस है, चमकता है, शोकिनों के लिए, धनवानों के लिए, फैसन में उप्योग होता है, अब कहीं कहीं मशिनों में भी लगता है, वो घिस्ता नहीं, हीरा ही से हीरा कटता है, दूसरी चीज से नहीं, इसलिए वियंत्रों में भी लगता है, वो काम करता है, उदाहन जितने दिये जाते हैं, उस सब छोटे होते हैं, संसार, सागर, संसार का उदाहन सागर से दिये जाता है, सागर कुल्ला भर पानी है, संसार के सामने, संसार अनंत है, देशकाल अनंत है, और अनंत देशकाल में व्याप्त संसार है, और सागर उसके सामने एक कुल्ला भर पानी है, लेकिन आखिर उदाहन देख इसका, सागर से बड़ा तो और उदाहन नहीं है, इसलिए संसार सागर कहा जाता है, सागर बहुत बढ़ा है आइसे आतमा के सामने हीरा पनना पोकराज कुछ भी नए आतमा के सामना आतमा है गगनम गगनाकारम सागरम सागर उपमम राम रामण योय द्ध रामण रामण योरिव यह बालमीक रामायन में अन्योन्य अलंकार में कहा गया है, गगनम गगना कारम आकास आकास की समान होता है, सागरम, सागरूपमाह, और समुद्र समुद्र की तरह होता है, राम रावन योर युद्ध, राम रावन योरिवा, राम रावन का युद्ध, राम रावन की युद्ध के समान है, राम रावन की युद्ध की विशेष्टा बताई, बहुत कलाबाजी दिखाई है, काब्य है, अन्योन्य अलंकार जिसमें दूसरे का उदाहन न दिया जा सके उसको अन्योन्य अलंकार कहते है सागर सागर के समान है आकास आकास के समान है आत्मा आत्मा के समान है आत्मा के समान और क्या है आत्मा हीरा है और दूसरा हीरा क्या है पवित्र रहनी अंतर मुख होने की प्रक्रिया अपूर अंतर मुख हो जाना ये हीरा है जीवन में दुख क्या है बहिर मुख रहना छूटने वाली वस्तू में मोह करना हमारी हद दर्जे की मूर्खता है और इस मूर्खता में हम अनाद काल से फसे फिर भी अपने को बुद्धिमान मानते है ज्ञानी मानते है जो बस्तू आजाय कल नहीं है सुभावा सारी बस्तू ये सुभावा है श्व अभाव श्व नाम कल अभाव नाम नरहना नश्केता ने यमाचार से कहा कटूपनिशद में कथा आती है भगवन अस्तीते के नाइम अस्तीते के जब सरीट छूट जाता है तो ये कहता है कि आत्मा अमर है वो रहता है दूसरा कहता है कुछ नहीं रहता है एम प्रेते विच कितसा मनुस से प्रेते मर जाने पर चले जाने पर जीव की निकल जाने पर विच कितसा मनुस से मनुस के मन में विच कितसा रहती है संदेह रहता है अस्तीती के naiva अस्तीत चाहिए अस्ती इजिए एक हुट एक कहता आस्ती है आत्मा हमर ह traveled व अंदाह है वं मरा … ना इम अस्तीत चाहिए. दुसरा कहता कुछ नहीं रहता है मर्गे बस खतम हो गए तो ला एक महाराजे बताईज सच क्या है यमाचारजा नहीं कहा है बड़ा कठिन समाधान है इसको मत पूछो सो वरस की जिन्दगी ले लो बहुत से बच्चे ले लो इस्त्रियां ले लो बाजे गाजे राज काज ले लो सुर्ग ले लो सो वरस जी ओ ये सब ले लो लेकिन आत्मा के विसे मत पूछो ये वड़ा गूर तत्व है नश्केता ने कहा महराज सुभावा ये तो सुभावा है श्वा नाम कल अभाव नाम न रहना ये कल नहीं रहेंगे आज हैं कल नहीं रहेंगे ऐसी चीजों से मुझे फसाना चाहते है ये मुझे नहीं चाहिए भोगों से इंद्रियां जीरन होती है मन खराब होता कौन बिवेकवान विसेओं का चिंतन करते हुए जीना चाहेगा आप मुझे बताईए आत्मा के विसे में ही तो उन्होंने लंबा व्याख्यान अपना दिया है कठ उपनिशत में इसको पढ़ना चाहें तो उपनिशत सवरभ में पढ़ सकते हैं जो यहां उपलब्द है पुर्मेका दस्द्वार मजस्या वक्रचेत सा अनस्ठाय नसोचत विमुक्तस्चा विमुच्चते एतत वईतत आयनच केता पुर्मेका दस्द्वार मजस्या वक्रचेत सा क्यारा दर्वाजों वाला भवन ये शरीर है और इसमें एक अज अवक्र चेतन निवास करता है अज है अजनमा है नित्य है अवक्र है शुद्ध सरल है चेतसाहा चेतन्य है वह निवास करता है अनुष्ठा है नसोचत जो इसका अनुष्ठान कर लेता है आत्मा की उपास्ना में लग जाता है आत्मा नसंधान में लग जाता है नसोचत फिर उचिन्ता नहीं करता है दुनिया की वस्तूप चिन्ता करना जो आज है कल नहीं है बेवकूफी की बात नसोचत बेमुक्तश्चा वो जीवन बर मुक्त रहता है अवे मुच्चते जब सरीट छोड़ जाता है सदा के लिए मुक्त हो जाता है एतद वही तद अजचकेता जिसके विशे में तुने पूछा है वो यही आत्मा है आत्मा हीरा है वही अपना धन है अपना स्वरूप है जो देह से अतीत है प्रान से अतीत है मन से अतीत है बुद्ध से अतीत है अहंकार से अतीत है शुद्ध चेतन है और हनी क्या है अपने को समेटने की परक्रिया, चारों तरफ से अपने को लौटा लेने की परक्रिया, यह रहनी की साधना, और पूर अंतर मुख हो जाना, आत्मसंतुष्ट, आत्मत्रिप्त हो जाना, यह रहनी है, यह ही रहा है, जो इसको पागया गांट में गठिया लिया हिर्दे में धारन कर लिया बार-बार वाखो क्यों खोले क्यों उसका प्रदर्शन करे बिविगवान प्रदर्शन नहीं करते सत्पात्र के सामने बता देते आमत केरी, पूरिया, बहुबिदि, दीन, छोर साहइफ गाते हैं अम्रित की पुडिया मैंने हर प्रकार से खोल के रख दिये और गोल करके तुम्हें पिला दिया है अब आप सरीखा जो मिले आप जैसे सत्पात्र हैं जिज्ञासों हैं ममुक्छों हैं आप ही जैसा और कोई मिले तो उसे भी घोर के पिला दो कविट साहम में साधु साही पन बहुत था साधा बचन कहना, सिमिट के रहना अन्यायव को नहीं सहे, सब का कहडा ले लेकिन उनको कोई गाली दे, कोई उत्तर नहीं सिर जुका लेने वाले संद थे और क्रांदिकारी थे क्रांदिकारी का अर्थ होता है आगे बढ़ते जाना क्रांद थे आगे बढ़ने की प्रक्रिया क्रांद थे न रुकना, न फसना, न उलजना, न अटकना कविट साहिव संद थे, आध्यात्मिक पुरुस थे लेकिन समाज की बुराईयों को देख के वो चुप नहीं रहे काम उनका बन जाता न कहते कुछ कौन ब्रामढ़ कौन सुद्ध रहे कौन किसको बुरा भला कहता है कौन किसको क्या अदिकार नहीं देता क्या मतलत अपना मन समेटो शान तिलो लेकिन उनको इस सहान नहीं होगा आदमी आदमी में भेद हांचाम का ध्हाचा सब का सरीर और सब के अंदर में शुद्ध चेत अंतत मौलिक्ता में कोई अंतर नहीं और जनम सिद्ध पुझ बने वैठे हैं कि हम जनम से ही उचे हैं यह दादागीरी यह राजनीती पूरी राजनीती रही है जनम से हम पवित्र हैं और तुम जनम से अपवित्र हो घोर सडयंत्र भरा अविचार और इसको उन्होंने ऐसा विदीरण किया है कोई मुरववत नहीं सिधा सिधा जो तो ब्राममड ब्राममडी को जाया और रादे काहन है और जो तो तुरुक तुरुक निप जाया पेटे काहन सुनत करा है किसी को भी छमा करने वाले नहीं दिल्ली में जब मेरा परवचन हुआ तो शंका समाधान का भी पीछे समय रखा गया था तो एक इद्यारती ने कहा कि कबीर शंत हैं लेकिन वो फटकारती ही रहते हैं गर्म-गर्म ही हैं तो शंत उनको कम मिली होई मैंने का यही तो उनको समझना मुश्किल है एक तरफ से उनके अंदर से आग की ज्वाला निकलती है और दूसरे तरफ से शीतल फवारा स्री विद्यनिवास मिस्र ने भी इसको बहुत बढ़ियां कहा है यह एक अच्छे विद्वान थे अभी कुछ दिन हुआ उनका एक्सिडेंट मिस्री छूट गया बहुत योग्य थे विरोधा भास है विरोधा भास का मतलब है विरोध रहे ना उपरती तो हो वे खंडन करते हैं सरल्चित से राजनित से नहीं राजनित बाजिलेगर के वे बहुत उल्टपड़टा कहा जाता है वैसा नहीं कुछ नहीं चाहते है जो निरीह मासूम मूख प्राणी हैं उनकी वे पक्षधर्ता करते हैं भारत के सत्तर परसत लोगों को मूख बना दिया गया था बोल नहीं सकते हैं बेद सास्र में अधिकार नहीं पढ़ने में अधिकार नहीं कोई सामाजे कुछ करम में अधिकार नहीं बोल नहीं सकते हैं बादे सुद्र दिजनसन हम तुमसे कचु घाट जाने ब्रह्म सुव्य प्रवर आख देखावाई डाट। जब डाटने लगे सुद्र ब्रह्मनों को तो यह कहने कजरूरत पड़ी कि यह तो कल जुग आ गया है, जिसको परंप्रावादी मानते हैं कल जुग आ गया है, उसक अनों ने कहा, लेकिन वह गहरी शान्त में थे, उनका जीवन ही उसका उदारना है, बावन कसनिया बताई गई हैं, अच्छे उक्तियों से भरी हैं, लेकिन इसका मतलब यही है, कि कितनी कठनाई आने पर छमा और कुछ ने, तो वह संद थे, क्रान्दिकारी थे, दोनों थे आत्म ज्यान और पवित्र रहनी, यह हीरा है, इसको जो पागया है, अपने में पचावे है, पात्र कोई हो, उसको ही बता दे, परदर्शन में न पढ़े, दिखावा में न पढ़े, हीरा पायो, गांट गठी आयो, बार-बार आपको क्यों खोले, हलकी थी तब चढ़ी तराजो, पूर वया तब क्यों तोले, जब तक अपने में हलकापन होता है, तब तक इंसान तराजू पर चढ़ता है, और जब पूरा हो जाता है, तब तौलता नहीं, इसका लाक्षणी करता है, कि जब तक अपने में अधूरा पन रहता है, तब तक हम धुसरे से अपनी तुल्ना करते हैं, हम सबसे बड़े हैं बात करते करते ऐसा सिद्ध करना चाहेंगे कि अगले से बड़े हैं किसी बड़े की बड़ाई हो रही है तो सान नहीं होता है हाँ उनमें तो यह है लेकिन यह बड़ा भारी दोश है दूसरे से अपने को स्रेष्ट बतानी की चेश्टा यह तौलनी की प्रक्रिया है यह अधूरेपन का लक्षण है दूसरे से तुलना करने की क्या जरूरत है अपने आप में सब अधत्ती है राम राम है शाम शाम है ना राम शाम हो सकते हैं ना शाम राम हो सकते हैं सब अपनी जगह पर महान है अपना काम करना सारी महानता आउपाधिक है सन्योग जनित है जो धुल करके खतम हो जाने वाले है सारा अरंग रोगन जुठा है यह दिप दिश्टी जिसकी रहेगे कौन सी अहंगता ममता करेगा साधू भक्त कितने अहंकारी हो जाते है ग्यान की बात करने लगे कुछ सद्गुन आ गया साधना करने लगे भक्त भी कुछ अहंकारी हो जाते है साधू तो और क्योंकि उपूजी जाने लगते है कितने तो यही समझते हैं साधु वेश पुझवाने के लिए है और जल्दी-चल्दी साधु वेश मिले और पुझवाओं और साधु वेश हो जाने के बाद तो बसे कही काम है लोगों से पुझवाओं महा अज्ञान है साधु वेश एक सरल वस्त्र है साधना में सरलता है पहनने उड़ने में स्रलता है, एक सात्युक भाउत्पन करने वाला है, लेकिन बिवेक न हो, तो कपड़ा क्या करेगा? कायर आदमी के हाथ में तलवार दे दी जाए, तलवार क्या करेगा? यह खुद कायर है. जब तक अपने आप में वाईराग्य न होगा, एक कपड़ा क्या करेगा? पुजवाने के लिए सादोवेश समझना हद दर्जे की मुर्खता है. सादोवेश धर करके विनई हो जाना चाहिए और विनम्र और निश्काम. कोई पूछता है, पूछता है. ग्रस्त लोग सादोवेश को पूछते हैं. पूछने में दो भावना रहती हैं, एक तो अपना मन पवित्र हो. दूसरी बात, यह समाज की सेवा करते हैं, हमारी आद्ध्यात्मिक सेवा करते हैं, तो हमें दुनिया की चीज़ों से सेवा करना चाहिए. हम दुनिया की चीज़ पैदा करते हैं, लोकिक वस्त पैदा करते हैं, और यह आद्ध्यात्मिक सादना में रहते हैं, और आद्ध्यात्मिक सिक्षा देते हैं, तो हमारा काम है, कि जो हमारे पास है, उससे सेवा करो, तो अंताखन शुद्ध के लिए, और फिर इसके साथ सेवा करना चाहिए, इस दृष्टी से करते हैं, अपने ही को मान लेना कि हम पूझे जाने के लिए हुए हैं, हद दर्जे का आग क्याना है, सादू सावधान, सादू ब्रमचारी, सादू कहा देने पर ब्रमचारी लोग भी समझ लें, छोटे बड़े ब्रमचारी सब, बिनम्र रह सदेव, यह कई वार कहता हूं, कि सादू मार्ग में आने पर, स्वभाविक सदुण आ जाते हैं, मोटे दुरुण नहीं रहते हैं, और फिर कितने लोग ठंडे हो जाते हैं, आँ समझते हैं, अपने माने रगए हुम सादू गुरु हैं, अाँ हमारे यही कामें, लक्चर बाजी, दुसरें लक्चर दे दे दें, बस, हम तो पूर्ण हैं, आँ यही गढ़े में ले जाता है, अपनी मंजिल तक पहुंचो, मनजिल है सुरूपिस्थित बीच में ठंडा न जाओ, सामानि सदगुणों में संतुष्ट न हो जाओ सदगुण मात्र आ जाना सादु के जीवन का फल नहीं सादु के जीवन का फल है सुरूपिस्थित मन का भाय सर्वता समाप्त हो जाना जीवन मरन बराबर हो जाना अंतिमिस्थित में रम जाना ये सादु की सादुता है इसलिए सादु बीच में ढील न हो हलकी थी तब चड़ी तराजू पूर भया तब क्यों तोले जब तक अपने में हलकापन होता है तब तक हम दूसरे से अपनी तुल्ला करने के चक्कर में रहते हैं पूर्ण विवेकुदे हो जाने पर कुछ नहीं सब बड़े हैं हमसे सारा संसार हमसे बड़ा है सब से पीछे और नीचे हमें अपने को रखना है सब से छोटा मैं हूँ सब हीरे हैं मैं कांच हूँ यह नहीं कि अंदर से अपने कांच मान लेता है ब्रह्मे नहीं रहता है और ठोस रहता है जो स्वेम अपनी इस्थित में रमता है इसको देखता है तो ब्रह्मे थोड़े पढ़ जाएगा लेकिन विनई हो जाता है कोई काँच मुझे कहता है ठीक मैं काँच हूँ दूसरे कोई समझा पाया हाज तक जो नहीं समझना चाहता है कोई उसे समझा नहीं सकता है स्री राम अजुद्यवासियों को नहीं समझा सके सीता जी को ले करके ताना मारा गया जो ध्यवासियों के तरफ से धोबी ने ताना मारा यह बालमीग रामायण में कहीं नहीं यह एक छोटे कावबे में है और परसिद्धी उसकी बहुत हो गई बालमीग रामायण जो आदी कावबे है उसमें यह है कि जनजन की आवाज हो गई थी, ऐसी विक्षप्तता अवदबासियों में आ गई थी, कि वे सीता राम को नहीं समझ सके, सीता जैसी पतिब्रता, रावण जैसे बलवान, विद्वान, सब प्रकार से योग के घर में वो कैद थी, उस जमाने में रावण जैसा सूर्वी, विद्वान कोई नहीं था, हर बात में उसका जोड़ा कोई नहीं था, और रावण बारम बार समझाता था, कि तुम मेरी पत्नी बन जाओ, ये सारी मेरी पत्नियां तुम्हारी सेवा करेंगे, बड़ा-बड़ा प्रलोभन देता था, लेकिन सीता कहते थी, कि हमारे तो राम हैं और कोई नहीं, ऐसी वीर सीता जी हैं, लेकिन उनको अजुद्यवासी समझें, नहीं समझें, सिर राम उनको ले आए, फिर अपनी पत्नी बना लिया, अजुद्यवासियों को खल गया, आप क्या मानते हैं, आप सबको समझा ले जाएंगे, किसको कौन समझा पाया है, जो स्वैम समझना नहीं चाहता, उसको कौन समझा पायेगा, दिवेगवन कभी सोचते भी नहीं हैं कि मेरे नाम रूप के प्रति लोग क्या सोचते हैं निंदा करते हैं कि परसंसा दोनों जूट मैं हूँ क्या? मैं अपनी दसा में रहूं अंतर मुख हो जाओं, अंतर मुख रहूं, संतुष्ट रहूं, बस हो गया यह काएं काएं भाएं भाएं, कौन क्या कहता है, कुछ रखा गद बरस की बाद, दस बरस पूर्व की बाद, बीस बरस पूर्व की बाद, तीस चालिस बरस पूर्व की बाद, साट बरस के पूर्व की बाद, आज कुछ है कलवारी बात आज कुछ है सब भगा जा रहा है किस बात को लेकर के हर्शोक है विवेकवान सदेव अंत को देखता इसलिए उसके मन में कोई अस्पंदन नहीं कोई कमपन नहीं कोई चंचलता नहीं द्रण है स्थिर धीरा कस्चित धीरा प्रदग्यात्मानमा एक्षता वृत्ति चक्षुअ मृतत्त मिच्चन कोई विवेकवान पुरुस धीर ऐसे पुरुस को धीर कहा गया सब आदमी बहिर मुख बाहर के विश्यों में प्रलुब्द कस्चित धीरा कस्चित नाम कोई धीर पुरुष प्रत्यक आत्मन अएक्षत भीतर अपने अंतरात्मा को देखते अपने आपको देखते अपने आप मेश्थित होते ऐसी जगह पर धीर शब्द का प्रियोग सुर्तिवानी में बुद्वानी में पुराने सास्त्रों में आता है धीर धीर वह जो डिगए ना जिसमें कमपन नो चंचल नो असपंदन नो चंचलता नो नेंगते गीदा काती नेंगते ना इंगते इंगन कमपन नेंगते ना इंगते नहीं चंचल होता यह अंति मिश्थित है क्या सुख मिला क्या दुख मिला क्या सम्मान मिला क्या पान मिला कुछ नहीं सब पानी की धारा की तरह बाजाने वाला है इसलिए वो तुलना में नहीं पड़ता है सब बढ़िया हैं, सब अच्छे हैं और पूरे संसार की करुणा मेरे उपर है कोई मेरी बुराई नहीं करता मुझे अपने को देखना मैं क्या हूँ बस हलकी थी तब चड़ी तरा जी उपूर भया तब क्यों तोले सुरत कलारी भई मतवारी मदवा पी गई बिन तोले सुरत कलवारिन बिन तोले मदवा पी गई इसलिए मतवाली हो गई कलवार, कलवारिन, सराब बनाने वाले, पीने वाले आज कितने कलवार हैं, जो भक्त हैं, संत हैं, सदाचारी हैं अर्थ यह है कि मनोविर्त रूपी कलवारिन ज्ञान की मदिरा अनतौल पी लिया और मस्त हो गई मस्ती की बात है इसलिए सराब का भी रूपक है साहिब रूपक देने में बहुत कुशल है सुर्थ कलारी भई मतवारी मदवा पी गई बिन दोले सराब की इस्थित में जो आदमी होता है गरगाप हो जाता है बातशाह हो जाता है लेकिन जब उतरता है तब दरिद्र हो जाता है दुखी हो जाता है नशा रहता है तब भी उसकी इस्थित अच्छी थोड़े रहते हैं, दिमाग चड़ा रहता है, शराब छूना भी नहीं चाहिए, लेकिन ये ज्ञान का सराब, बैराग का सराब, भक्ति का सराब, जिसका फल होता है, ये कुछ मेरा नहीं, कोई मेरा नहीं, ये पक्की निश्चेता, सारी अहंता ममता समाप्त, जिसकी सारी अहंता ममता समाप्त हो गई, उसके मन में कौन सी पीडा रहेगी? सुरत कलारी भई मतवारी मदवा पी गई बिन तोले, हंसा पायो मान सरोवर, तालतलेया क्यों डोले? हंस मान सरोवर में पहुँच गया, अब कीचड भड़े, तालतलेया में वो क्यों डोले? मान सरोवर बाहर सतसंग, भीतर सुरूप इस्तित, शान दे. मनुस को चाहिए सदेव सतसंग का आधाल लेकर के रहे, साद्व सतसंग में रहे, ग्रस्त भी समय समय से सतसंग का आधाल लेता रहे, सदग्रंथ जो संद का प्रतनिदी है, उसे रखे और खूब पढ़े, अपने घर में ऐसा बातावड बनाए कि सतसंग हो जाए, सदग्रंथ का विस्तार करो, घर में सतसंग हो जाएगा, स्वयम छमा करो, आपकी पतनी भी छमा करने के सीखएगे, स्वयम मीठा बोलो, आपका लड़का भी मीठा बोलना शुरू करेगा, स्वयम संतोज करो, आपके भाई भी संतोज करेंगे, जो सदग्रंथ हैं, स्वयम अपनाओ, उसी कंसार चलो, तो घर वाले भी दिरे दिरे सिखेंगे, आप स्वयम उद्वेगितो, स्वयम लोलुपो, स्वयम अस्तव्यस्तो, और चाहते हो घर वाले सब ठीक हो जाएं, अपनी पवित्र रहनी से घर का वातावर्ण, सत्संग का वातावर्ण बना दो, स्वयम जीना सुरू करो, अपने आप होगा, सोचना नहीं पढ़ता, काना नहीं पढ़ता, स्वयम रहनी में रहने लगए, आग जहां जलेगी, चारो तरफ अपने आप गर्मी विकिर्ण होगी, बर्फ जहां होगी, चारो तरफ शीतलता फैलेगी, सदगुन संपन्य विक्त जहां होगा, अपने आप लोग लाब लेंगे, स्वयम साहना सीखो, छमा करना, गम का खाना सीखो, संतोष करना सीखो, घर में सत्संग का बातवन बनता जाएगा, बाहर सत्संग मानसर हो रहे, भीतर निर्मल मन मानसर हो रहे, सारी गाठे कट गई, निर्मल मन, अना सक्त चित, हंसा पायो मानसर वर, ताल तलया क्यों डोले, ताल तलया विसे बास्टना, राग दोईस कला कलपना, तु तु मै मै, जब हंस मानसर वर पा गया, तो कीचड भरे, ताल तलाई में क्यों डोलेगा, निर्मल मन हो गया, गंदी बात क्यों सोचेगा, क्यों करेगा, तेरा साहब है घट भीतर बाहर ने ना क्यों कोले, तेरा साहब तेरे घट में, काने से दोईत लगता है, इसलिए सारे कथन सापेक्छोते हैं, निर्पेक्छ नहीं होते हैं, बड़ी सावधानी से कथनों का अर्थ समझना चाहिए, अपने भीतर है, ये काना भी अपुर्ण है, मेरे भीतर और कुछ होगा, मैं ही तो हूँ, तो मेरे भीतर और क्या है, न भीतर है न बाहर है, कानिक तरीका भर है, मेरे भीतर है, इसका आर्थ होता है, शरीर के अंदर है, शरीर के अंदर भी देहोपाद से कहा जाता है आत्म ना शरीर के अंदर है ना शरीर के बाहर है वो अपने आप है बाहर भी तरक्या इन सारे शब्दों का अरतिय ही हुआ है कि जिसको पाना है वो स्वैम हो परमात्मा पाना है आप स्वैम परमात्मा हो ब्रह्म अल्ला खुदा गाड़ पाना है आप स्वेम वो हो निर्वान और मोक्ष पाना है परमानंद पाना है वो आपका स्वरूप ही है तेरा साहब है घट भीतर बाहर नेना क्यों खोले बाहर चकर-चकर क्या देखते हो अंतर मुख हो जाओ कल मैंने कहा था खुले नयन अहसी हसी पहिचानो सुंदर रूप निहारो अवाज साहब कहते है बाहर नेना क्यों खोले इसमें विरोध नहीं है उसमें सगण उपासना इसमें निर्गण उपासना है जब बाहर आंके खुले है समझ लो सब प्रभू है मेरे समान है, सब परमात्मा है आखेवंद करो अपनी अंतरात्मा में इस्तित हो जाओ बाहर खोलने कजरूरत नहीं भीतर परमात्मा है, बाहर परमात्मा है यह कथन इसी ढंग से सच है भीतर, यानि शरीर के भीतर सुसत्ता मैं हूँ वही परात्मा है और परमात्मा है वही ब्रह्म है बाहर जो लोग दिखाई देते हो भी सब ब्रह्म सरूप है राम सरूप है आत्म सरूप है सब सजात्य है ऐसी मनोभावना तत्र का मुहां का शोकर एक तम अनुपश्यत यह शुक्ल जरुवेत का आदा मंत्र है तत्र का मोह आईसी अवस्था में पहुच जाने पर मोह कहां और शोग कहां एकत्तम अनुपश्यत वो एकत्तम देखता है सब में अनु कहते पीछे को यहां पीछे से अर्थे पीछे पीछे बारं बार जो बरावर एकत्त देखता है वो मोह कहां करेगा शोग कहां करेगा तेरा साहिब है घट भीतर बाहर नैना क्यों खोले कहत कवीर सुनो भाई सादो साहिब मिलगे तिलो दे साहिब कहते है ऐसंतो साहिब तो तिल के ओट में छिपा था तिल का दाना बहुत छोटा सा होता है वो भी बहुत बड़ा है परवत बरावर है आत्मा के सामने रिष्ट ने कहा है अड़ो रड़ियाम महतो महियान वो अड़ो से अड़ो है औ महान से महान है सुरूप से वो अड़ो से अड़ो है बहुत सुक्षम है उसके लिए का पाना मुस्किल है कितना सुक्षम है लेकिन महतो महियान महानों में महान है सारा ग्यान विग्यान उसी का है अत्त सुक्षम आत्मा और अपने ग्यान से पूरे संसार को जबजोर करके रख देता है सारी ग्यान विग्यान की हल चल कहां से और न समझ करके प्रभुत की इच्छा से लोक एशना में पढ़ करके राग दोईस की हल चल वही किये अखबार पढ़ो तो लगता है दुनिया में आग लगी राजनेताओं को तो सदेव आग लगी रहती है हाई तोबा और आज नेताओं की विचारों से अखबार पूर्ण होते है इसलिए अखबार पढ़ने वालों को चाहिए बहुत सावधानी से काम भर की चीज़ देख ले अपना समय उसमें ज़्यादा बरबाद न करे तो ये चेतन ज्ञानत स्रूप चेतन अत्यनत सूक्ष में और अपने गुड़ों में इतना महान सारा ज्ञान विज्ञान की हल चल इसी की देन सारे इसरों देवताओं की कलपना इसी ने की है सारे सास्त्रों की इसी ने रचा है भूत प्रेज जादू टोना जंतर मंतर का बवंडर इसी ने खड़ा किया अपने सुरूप को भूल करके अनेक भ्रांतियों का स्रजन भी इसी ने किया इसलिए अपने आत्मस्तित को समझो साहे मिल गे तिलोल है तिल के ओट में ब्रह्म, राम, परमात्मा छिपा था हम बाहर खोज रहे थे परमात्मा को बाइबिल में भी लिखा है क्या इसर को कोई खोज के पास सकता है कहीं के भी साधक हो, जब अंतर मुखोते हैं तो उनको यही कहाना पड़ता है खोजोगे जहां तक, वहां तक दुनिया की चीज मिलेगे खोज ना छोड़ दो, बस स्वेमो, दोड़ दोड़ दोड़िया जहां तक मन की दोड़, दोड़ ठका, मन तिरवया, बस तो ठोर की ठोर